हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब ईश्वर की दया से अपने घरों में स्वस्थ, सुरक्षित और खुश होंगे और साथ ही पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ चौदह विराम चिन्ह का अध्ययन करेंगे। रमनदीप, वाह, मेरे बेटे की मेहनत रंग लाई। अमरजीत, करतार की मेहनत के साथ साथ हम सभी की मेहनत भी रंग लाई है। बच्चों, दिए गए चिन्ह हमें बातचीत के उतार चढ़ाव व विराम के बारे में बता रहे हैं। हम कह सकते हैं इस तरीके से कि बातचीत करते समय हम अपनी बात को ठीक ढंग से समझाने या कहने के लिए बीच-बीच में थोड़ा रुकते हैं, इसे ही विराम कहते हैं। और विराम का अर्थ ही होता है रुकना। लिखते समय उस विराम को दिखाने के लिए हम कुछ चिन्हों का जो प्रयोग करते हैं वो ये चिन्ह विराम चिन्ह कहलाते हैं। अब हम देखेंगे विराम चिन्ह की परिभाषा, या हम इसे आ, कैसे थोड़े शब्दों में परिभाषित कर सकते हैं कि विराम चिन्ह किसे कहते हैं। अर्थ को स्पष्ट करने के लिए वाक्यों में जो चिन्ह विराम के रूप में लगाए जाते हैं उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि पढ़ते और लिखते समय वाक्यों में रुकने के लिए लगाए गए चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। कुछ मुख्य विराम चिन्ह हैं जैसे पूर्ण विराम, अल्प विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, विस्मय आदि बोधक चिन्ह और योजक चिन्ह। तो बच्चों, हम ये कुछ मुख्य पांच विराम चिन्हों का अध्ययन करेंगे। पहला है पूर्ण विराम। जैसा कि आप जानते हैं, पूर्ण विराम इसको वाक्य के समाप्त होने का संकेत इस चिन्ह के द्वारा दिया जाता है। जो पूर्ण विराम है, पूर्ण विराम के द्वारा वाक्य के समाप्त होने का संकेत इस चिन्ह के द्वारा दिया जाता है या किया जाता है। या वाक्य के अंत में रुकने के लिए पूर्ण विराम का प्रयोग होता है।
तो हम इसे सरल शब्दों में ऐसे भी कह लें कि इस चिन्ह को वाक्य की समाप्ति पर लगाया जाता है या वाक्य के पूर्ण होने पर पूर्ण विराम लगाया जाता है। वाक्य के पूर्ण होने पर पूर्ण विराम लगाया जाता है। जैसे आसमान में नीले रंग की पतंग उड़ रही है। या हम एक और वाक्य देख सकते हैं, कक्षा में सभी विद्यार्थी पढ़ रहे हैं। अब दूसरे नंबर पे आता है अल्प विराम। बोलते, पढ़ते या लिखते समय जहाँ थोड़ी देर ठहरना हो वहाँ अल्प विराम लगाया जाता है। और बच्चों, अल्प का अर्थ ही होता है थोड़ा। अल्प का जो मतलब होता है वो होता है थोड़ा। तो हमने देखा कि बोलते, पढ़ते या लिखते समय जहाँ थोड़ी देर ठहरना हो वहाँ अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे रीना, मीना और सीता बाजार गई। या हम कह सकते हैं मुझे आम, अंगूर, पपीता आदि फल बहुत पसंद है। तीसरा चिन्ह है प्रश्नवाचक चिन्ह। जिन वाक्यों में प्रश्न पूछा जाता है उन वाक्यों के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जिन वाक्यों में प्रश्न पूछा जाता है, या हम इसे ऐसे भी कह लें कि प्रश्न पूछने के लिए प्रश्न के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। प्रश्नवाचक चिन्ह भी पूर्ण विराम की तरह अंत में ही लगता है। जैसे पूर्ण विराम वाक्य की समाप्ति पे लगता है तो प्रश्नवाचक चिन्ह भी वाक्य की समाप्ति पे लगता है कि प्रश्न पूछने के लिए प्रश्न के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे आप कहाँ जा रहे हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह लगाए फिर इसके बाद, या आप खाना कब खाएंगे। बच्चों, अब आता है चौथे नंबर पर विस्मय आदि बोधक चिन्ह या विस्मय बोधक चिन्ह। जिन वाक्यों में हर्ष, हैरानी, प्रसन्नता का भाव हो उन वाक्यों में इन भावों को दर्शाने वाले शब्दों के बाद, ध्यान दीजिएगा, उन वाक्यों में इन भावों को दर्शाने वाले शब्दों के बाद विस्मय आदि बोधक चिन्ह लगाया जाता है। जैसे कि जिन वाक्यों में हर्ष है, हैरानी है, प्रसन्नता है, खुशी है, दुख है, घृणा है, जो ऐसे जो भाव आते हैं तो ऐसे भावों को जो दर्शाने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है तो उन शब्दों के बाद इस चिन्ह को लगाया जाता है। वो जैसे शब्द, कुछ शब्द इस तरीके से हैं, जैसे आपने देखा, वाह, या आप देख सकते हैं कि हम लोग कभी कभी बोलते समय कुछ ऐसे शब्द हमारे मुँह से निकलते, अरे बाप रे बाप, ओह, छी, हाय, इस तरीके के जो शब्द निकलते हैं तो इन शब्दों के बाद जिन, जिस चिन्ह का प्रयोग करते हैं, विस्मय आदि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो मैंने आपको फिर से बता दूँ कि है, हर्ष, हैरानी, प्रसन्नता, खुशी, दुख, घृणा आदि भावों को प्रकट करने के लिए उन वाक्यों में इन भावों को दर्शाने वाले जो शब्द होते हैं, उन शब्दों के बाद विस्मय आदि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे अरे, बाप रे बाप, ओ, वाह, छी, हाय, मतलब ऐसे और भी शब्द हैं, इन शब्दों के बाद इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे वाह, तुम कक्षा में प्रथम आए। अब आता है बच्चों पाँचवें नंबर पर योजक चिन्ह। ध्यान दीजिएगा, अब है योजक चिन्ह। दो शब्दों में संबंध स्पष्ट करने के लिए तथा उन्हें जोड़ कर लिखने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। दो शब्दों में संबंध स्पष्ट करने के लिए या उन्हें जोड़ कर लिखने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। या कह सकते हैं वाक्य में जब दो शब्दों को जोड़ना हो या मिलते जुलते हुए शब्दों को दिखाना हो, ध्यान दीजिएगा, वाक्य में जब दो शब्दों को जोड़ना हो या मिलते जुलते हुए शब्दों को दिखाना हो तो इसके लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे दिन रात मेहनत करने से सफलता ज़रूर मिलती है। आपने देखा दो शब्द, फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं एक और मैं सेंटेंस आपको बता रही हूँ। आप अपने लिए कोई छोटा मोटा काम देख लीजिए। तो आपने देखा कि यहाँ पर क्या है, दो शब्दों को जोड़ना या मिलते जुलते हुए शब्दों को दिखाना हो तो योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों आज हमने सीखा कि भाषा में विराम चिन्हों का बहुत महत्व है और अर्थ को स्पष्ट करने के लिए विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है बात के सही अर्थ को समझने के लिए, है ना। क्या किया जाता है, विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है और विराम चिन्हों के प्रयोग से भाषा में स्पष्टता आती है। तो आशा करती हूँ आज का जो पाठ है हमारा विराम चिन्ह आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। इस पाठ के जितने भी अभ्यास कार्य हैं आपको स्कूल वेबसाइट में मिल जाएंगे, आप उन्हें देखकर अपनी कॉपी में लिखें और याद करें।